नमस्कार दोस्तों, world Cup 2023 के अपनी लीग मुकाबला में अफगानिस्तान के टीम को बड़े अंतर से धूल चटाने के बाद और इतनी बड़ी जीत मिलने के बावजूद भी भारतीय टीम के कप्तान rohit sharma ने world Cup 2023 के लिए लीग मुकाबले के अपने तीसरे मुकाबले में पाकिस्तान के टीम को बुरी तरह से कुचलने के लिए भारतीय टीम के खतरनाक प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि world Cup 2023 के अपने शुरुआती मुकाबला में पहले ऑस्ट्रेलिया और फिर अफगानिस्तान टीम को बुरी तरह से कुचलने के बाद अब अपनी लीग के तीसरे मुकाबला में पाकिस्तान के साथ मैदान पर भिड़ने वाली है और पाकिस्तान के खिलाफ इस मुकाबले के शुरू होने से पहले ही भारतीय टीम के कप्तान rohit sharma ने भारतीय टीम के खतरनाक प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है और पाकिस्तान टीम को कुचलने के लिए टीम में कई बड़ी बदलाव देखने को मिलने वाला है और ऐसे ऐसे धुरंधरों को पाकिस्तान के खिलाफ प्लेइंग 11 में जगह दिया गया है और पाकिस्तान के गेंदबाज और बल्लेबाज के खिलाफ भारतीय टीम के गेंदबाज और बल्लेबाज का रिकॉर्ड बहुत शानदार है और rohit sharma इस प्लेइंग 11 के साथ मैदान पर उतरने के लिए पूरी तरह तैयार हो चुके हैं, क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान की टीम अभी world Cup 2023 में काफी शानदार फॉर्म से गुजर रही है, इसलिए भारतीय टीम को पाकिस्तान को हराना उतना भी आसान नहीं होने वाला है। लेकिन दोस्तों rohit sharma ने बड़ा रणनीति के साथ प्लेइंग 11 में बदलाव करके रणनीति के साथ ही पाकिस्तान को हराने में कामयाब होगा। तो दोस्तों आइए जानते हैं पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय टीम के उस खतरनाक प्लेइंग 11 को। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप लोगों को बताना चाहेंगे कि यह मुकाबला world Cup 2023 का सबसे रोमांचक और हाई वोल्टेज मुकाबला होने वाला है और यह मुकाबला 14 OCTOBER को नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाना है। इस मैच का टॉस भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बजकर तीस मिनट में होगा। वहीं दोस्तों इस मैच का पहला गेंद दोपहर 2 बजे फेंका जाएगा। तो आइए दोस्तों जानते हैं पाकिस्तान के खिलाफ खेले जाने वाले इस हाई वोल्टेज मुकाबले के लिए rohit sharma ने किन किन खतरनाक खिलाड़ी को मौका दिया है। तो दोस्तों भारत की तरफ से पारी की शुरुआत शुभमन गिल और rohit sharma करते नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान के खिलाफ भारत की तरफ से शुभमन गिल और rohit sharma ने ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों इससे पहले दो मुकाबला में rohit sharma और ईशान किशन पारी की शुरुआत किए थे, लेकिन दोस्तों पाकिस्तान के खिलाफ हमें शुभमन गिल खेलते नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, शुभमन गिल का तबीयत पाकिस्तान के खिलाफ खेलने के लिए पूरी तरह फिट हो चुके हैं और शुभमन गिल को तो आप सभी जानते हैं कि क्या कमाल का बैटिंग करते हैं, खास करके पाकिस्तान के खिलाफ तो शुभमन गिल का बल्ला जोर से गरजता है। वहीं दोस्तों शुभमन गिल का साथ भारतीय टीम के कप्तान rohit sharma देते हुए नजर आएंगे। rohit sharma का फॉर्म भी अभी वापस आ चुका है और क्या कमाल का बल्लेबाजी करते नजर आए हैं। rohit sharma को तो आप जानते ही होंगे कि 2019 world Cup में 5 शतक जड़ दिए थे। अफगानिस्तान के खिलाफ भी world Cup 2023 का शतक खाता खोल दिया है और उम्मीद है कि आने वाले मैच में पाकिस्तान के गेंदबाजों को भी जमकर कुटाई करने वाले हैं।
इसके बाद इन दोनों के अलावा दुनिया का नंबर वन बल्लेबाज रन मशीन विराट कोहली तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों विराट कोहली का लय में होना मतलब भारत को ट्रॉफी पर कब्जा करने जैसे है। दोस्तों कोहली का फॉर्म कमाल का है। आपने तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ देखा ही होगा कि भारतीय टीम कितनी दबाव में थी और भारत यह मैच लगभग हार चुकी थी, लेकिन दोस्तों विराट कोहली ने ऑस्ट्रेलिया टीम के जबड़े से मैच छीन लिया था और अफगानिस्तान के खिलाफ शानदार फिफ्टी भी लगाया और पाकिस्तान के खिलाफ तो इनका बल्ला जोर से गरजता है और पाकिस्तान टीम के जीत में दीवार बनकर खड़े हो जाते हैं। वहीं विराट कोहली के अलावा चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर को फिर से मौका दिया गया है। भले ही world cup 2023 में अय्यर का बल्ला अभी तक नहीं चला है, लेकिन दोस्तों अय्यर भी ताबड़तोड़ अंदाज में बैटिंग कर अच्छे अच्छे गेंदबाजों को भूखे शेर की तरह टूट पड़ते हैं और अफगानिस्तान के खिलाफ अय्यर के लिए कुछ ही बॉल खेलने को मिला था और हाई कॉन्फिडेंस के साथ बैटिंग करते हुए नजर आए थे। वहीं श्रेयस अय्यर के अलावा पांचवें नंबर पर भारतीय टीम के खतरनाक विकेट कीपर और बल्लेबाज klrahul खेलते नजर आएंगे, क्योंकि दोस्तों klrahul विकेट कीपर के अलावा बल्लेबाजी में भी भारतीय फैंस का दिल जीत लिया है। जब से भारतीय टीम में इंजरी के बाद एंट्री मारी है तब से klrahul का क्रिकेट में चर्चा चारों ओर है और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तो आपने देखा ही होगा विराट कोहली के साथ मिलकर हारते मैच को छीन लिया। वहीं दोस्तों भारतीय टीम में rohit sharma ने तीन खतरनाक ऑलराउंडर को मौका दिया है, क्योंकि दोस्तों ये खिलाड़ी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही पाकिस्तान के टीम पर बरस पड़ेंगे। तो पहले नंबर पर दुनिया का नंबर वन ऑलराउंडर और भारतीय टीम के उपकप्तान हार्दिक पांड्या अपने बल्ले और गेंद दोनों से ही बाबर के टीम को तहस नहस करने में मदद करेंगे। दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ पांड्या भाई ने शानदार दो विकेट झटके और उनकी बैटिंग नहीं आई थी। वहीं सातवें नंबर पर चीते की तरह भारतीय टीम के फील्डर रविंद्र जडेजा को खेलने का मौका दिया गया है। भले ही दोस्तों रविंद्र जडेजा अफगानिस्तान के खिलाफ कुछ खास नहीं कर सके, लेकिन उससे पहले ऑस्ट्रेलिया के टीम को बैकफुट में ढकेलने का कार्य अपने स्पिन बॉल से रविंद्र जडेजा ने ही किया था। वहीं तीसरे ऑलराउंडर के रूप में rohit sharma ने आर अश्विन के जगह शार्दुल ठाकुर को फिर से मौका देना चाहेगी, क्योंकि दोस्तों अहमदाबाद की पिच स्पिन को कम सपोर्ट करता है, इसलिए भारतीय टीम के playing 11 में फिर से शार्दुल ठाकुर को मौका मिलेगा। वहीं नौवें नंबर पर स्पिन के जादूगर कुलदीप यादव को मौका दिया गया है। पाकिस्तान टीम के बल्लेबाजों को अपने फिरकी की जाल में फंसाकर भारतीय टीम को जीत दिलाने का कार्य करेंगे। दोस्तों बता दें कुलदीप यादव को 2023 में काफी बेहतरीन फॉर्म से गुजर रहे हैं। वहीं rohit sharma ने दो फास्ट बॉलर को टीम में जगह दिया है और पाकिस्तान टीम को कुचलने में इन्हीं दो गेंदबाजों पर सबकी नजर रहने वाली है। तो पहले नंबर पर जसप्रीत बुमराह तेज गेंदबाज का मोर्चा संभालने वाले हैं। आपने तो अफगानिस्तान के खिलाफ देखा ही होगा कि जसप्रीत बुमराह चार विकेट लेकर कमर तोड़ दिए थे। उसके बाद ग्यारहवें नंबर पर भारतीय टीम के खतरनाक गेंदबाज मोहम्मद सिराज को जगह दे दिया गया है, क्योंकि दोस्तों मोहम्मद सिराज दुनिया का नंबर वन तेज गेंदबाज बन गए हैं और पाकिस्तान के खिलाफ फिर से मियां म्यूजिक देखने को मिलने वाला है।
दोस्तों, rohit sharma ने पाकिस्तान को बुरी तरह से कुचलने के लिए इन playing 11 के साथ मैदान पर उतरने वाली है।